ये अभी आने वाले तीन महीने आपके लिए बड़े इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। आपको थंबनेल से भी समझ आया होगा। आज की इस वीडियो में आपको अपकमिंग जॉब्स के बारे में बताने जा रहा हूं और ये बिल्कुल ऑफिशियल है, इसमें ऐसा नहीं है कि कहा गया और ये जॉब्स नहीं आने वाली हैं, वैकेंसीज नहीं आने वाली हैं, ऐसा कुछ नहीं है। ये आपको पहले ही डेट बताने वाला हूँ, कब फॉर्म लगेंगे, कब लास्ट डेट रहने वाली है, एग्जाम कब होने वाला है। अगले तीन महीने देखो, अप्रैल के मंथ में फॉर्म स्टार्ट हो जाएगा, मई और जून के महीने में, तीनों महीने में एक एक फॉर्म आपके सामने आ रहा है। आप देख लो, ग्रेजुएशन वाले भी अप्लाई कर सकते हैं, ये ग्रेजुएट वालों के लिए है, कम से कम ग्रेजुएट होंगे यहाँ पर अप्लाई कर सकते हो। ये बारहवीं पास हो कम से कम आप यहाँ पर अप्लाई कर पाओगे। अगर आप दसवीं पास हो तो आप यहाँ पर अप्लाई कर पाओगे। तो मैंने आपको पहले ही कहा था कि मैं आपके लिए रिसर्च करता रहूंगा या जो भी Job Updates हैं आपसे शेयर करता रहूंगा, एक अल्टरनेट आपको बताता जाऊंगा Jkssb का, ताकि आपको सफर ना करना पड़ रहे। जितने जल्दी हो सकता है आप मेहनत करके जो आपका रिक्रूटमेंट पूरा करना है, जो भी प्रोसेस वगैरह नौकरी लेनी है, वो सपना पूरा कर सको। देखो यहाँ पर मैं आपको बताऊंगा वन बाय वन। जैसे हम ग्रेजुएट पास वैकेंसीज की बात करेंगे, यहाँ पर मैं सारी एसएससी की वैकेंसीज आपसे शेयर कर रहा हूँ। ग्रेजुएट मतलब अगर एसएससी सीजीएल के लिए अगर आप अप्लाई करना चाहते हो, फर्स्ट अप्रैल से फॉर्म स्टार्ट हो जाएंगे और फर्स्ट मई तक आप अप्लाई कर सकते हो। अगर आपने ग्रेजुएशन कर रहे हैं, इसे बेहतरीन मौका आपको नहीं मिलने वाला है। कंपटीशन चाहे जैसा मर्जी हो, वो सब कुछ दिमाग की बात है। आपने अगर मेहनत करनी है, एग्जाम आपको क्रैक करना है, अगर आपको सरकारी नौकरी चाहिए, जल्दी से जल्दी चाहिए, आपको यहाँ पर अप्लाई करना ही होगा। तो फर्स्ट अप्रैल से फर्स्ट मई तक आप अप्लाई कर सकोगे। एग्जाम आपका जून या फिर जुलाई के मंथ में, यानी कि आने वाले दो तीन महीने में आपका एग्जाम भी होने जा रहा है। टाइम लिमिटेड है, अभी फॉर्म लगना स्टार्ट भी नहीं हुए हैं, अभी कुछ दस बारह दिन का टाइम है, तो अभी से मेहनत करना स्टार्ट कर दो। सीजीएल का सिलेबस आपको बड़े मजे से बड़े आराम से मिल जाएगा। तो ये आपको समझ आ गया। दूसरी तरफ अगर आप बारहवीं पास और अप्लाई करना चाहते हो, सीएचएसएल की वैकेंसीज आने वाली हैं नाइन्थ मई से लेके एट्थ जून तक आपके स्टार्टिंग डेट और एंड डेट आपको मैं दिखा रहा हूँ। एग्जाम आपका जुलाई से अगस्त में होने वाला है। सीएचएसएल का बारहवीं पास वैकेंसी से एग्जाम आपको जुलाई अगस्त में होने जा रहा है। अच्छे से तैयारी करो, सिलेबस सेम ही रहता है, खाली लेवल थोड़ा ऊपर नीचे रहता है, कुछ टॉपिक्स कम ज्यादा होते हैं, ऐसा देखने को मिलता है। और तीसरी तरफ एसएससी एमटीएस की बात करेंगे, टेंथ पास वैकेंसीज हैं, फोर्टीन जून से अप्लाई करना स्टार्ट कर सकते हो, फोर्टीन जुलाई लास्ट डेट रहने वाली है। एग्जाम आपका अगस्त से लेकर सितंबर के मंथ में रहने वाला है। इतना ही नहीं, इसके बाद सब इंस्पेक्टर के फॉर्म निकलेंगे, यहाँ पर जेई के निकलेंगे, स्टेनो के, इस तरह के वैकेंसीज आती रहेंगी। बट फिलहाल अगले तीन महीने की बात करेंगे, ये तीन इंपॉर्टेंट Job Updates आपके लिए आने वाले हैं।
अब ऐसा है कि जब आप इन एग्जाम की तैयारी करते हो, आपने Jkssb में कहीं पर अप्लाई करा है, आपकी रिवीजन अपने आप ही हो जाती है। क्योंकि जैसे आप यहाँ पे अगर आप 10वीं पास एग्जाम्पल लेकर चलते हैं, 12वीं पास एग्जाम्पल लेकर चलते हैं, आपने Jkssb के लिए अप्लाई करा था, सेम सिलेबस इंग्लिश का यहाँ पर भी रहता है, जीके का सेक्शन यहाँ पे भी रहता है, General Awareness यहाँ पे भी रहता है, Aptitude यानी कि मैथमेटिक्स यहाँ पर भी रहता है, Reasoning भी यहाँ पर रहता है, जम्मू करंट अफेयर्स भी यहाँ पर रहते हैं। खाली थोड़ा सा कुछ पोर्शन अलग होता है तो वो जम्मू कश्मीर का पोर्शन आ जाता है। तो उसी वजह से इसी यूट्यूब चैनल पर आपके लिए दो अलग तरह की सीरीज चलाई जा रही है। एक है GK with special reference to UT Jammu Kashmir, daily आपके लिए उसके एक्सपेक्टेड प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आपसे शेयर करता रहता हूँ। जम्मू कश्मीर के करंट अफेयर्स भी करवा रहा हूँ ताकि आप इन एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, साथ में जम्मू कश्मीर का पोर्शन करोगे, Jkssb JKPSC की तैयारी तो अपने आप होती जाएगी, साथ साथ इनकी तैयारी भी होती जाएगी। इसीलिए आपके पास बेस्ट टाइम है, बेस्ट अपॉर्चुनिटी है। ये जो टाइम है आपके पास ये बड़ा इंपॉर्टेंट रहने वाला है। अगर आप चाहते हो आपका प्रीशियस टाइम और वेस्ट ना हो तो मैं आपको फिर से कहूँगा आपको यहाँ पर अप्लाई करना चाहिए। और इसी तरीके के जो भी और इम्पोर्टेंट Job Updates हैं वो मैं आपके लिए लाता जा रहा हूँ। आप वीडियोस वाले सेक्शन में जाके कई तरह की वीडियोस आपको देखने को मिलेंगी, सिर्फ एसएससी नहीं और भी कई तरह के Job Updates जो आते हैं वो मैं आपसे शेयर करता रहता हूँ। तो फिलहाल इस वीडियो को आपको शेयर करना है Jklatestinfo के नाम से हमारे सभी सोशल मीडिया हैंडल से, टेलीग्राम भी इसी नाम से, टेलीग्राम में आप ज्वाइन कर सकते हो। जो भी जॉब अपडेट मैं आपसे शेयर करता हूँ उसका पीडीएफ जो होता है ऑफिशियल वाला वो इसी टेलीग्राम पर अपलोड होता है, आप पुराने पीडीएफ भी जाके देख सकते हो। हमारा Instagram, ट्विटर, फेसबुक भी इसी नाम से है, आप वहां पर जाके भी हमें फॉलो कर सकते हो। बाकी किसी तरीके का डाउट होगा आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हो। और इनके तैयारी आज से ही करना स्टार्ट कर दो, आपके लिए बड़ा ही इंपॉर्टेंट रहने वाला है। थैंक यू, जय हिंद।